राम राम भाई सभी साथियों को, जितने भी अपने गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करने वाले भाई बहन हैं सभी को राम राम। देखिए आज आप सभी के लिए एक बहुत ही शानदार वैकेंसी लेके आया हूँ। ये वैकेंसी जो है वो आपके साइंस स्ट्रीम वाले बच्चों के लिए है। तो यहाँ पर वैकेंसी जो निकली है वो आपकी Indian Navy में निकली है भाई, और काफ़ी अच्छी वैकेंसी, लेवल छः की वैकेंसी है। ये आप मान सकते हो आपकी सैलरी जो है काफ़ी अच्छी रहने वाली है। तो लेवल छः आपका यहाँ पर जो है वो बेसिक पे जो रहेगा पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये रहेगा, जिसमें अगर आप डीए वगैरह मिला लेते हो और बाकी सारी चीज़ें लगाते हो तो आपकी जो सैलरी है ना पचपन हज़ार के ऊपर ही रहेगी, उससे कम रहने वाली नहीं है। तो यहाँ पर अगर बात करें वैकेंसी की तो यहाँ पर अलग अलग ग्रुप हैं भाई। जैसे मान लीजिए पहला ग्रुप जो है वो आपका इलेक्ट्रिकल ग्रुप है। इसमें अगर आपने बीएससी कर रखी है फिजिक्स से, केमिस्ट्री से या मैथ्स से, या फिर आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा या डिग्री कर रखी है तो आप एलिजिबल हो। टोटल वैकेंसी जो है यहाँ पर बयालीस है। आप देख सकते हैं यूआर की, ओबीसी की कैटेगरी वाइज देख सकते हो। इसके साथ में यहाँ पर सेकंड जो ग्रुप है वो वेपन ग्रुप है। तो यहाँ पर वेपन का जो ग्रुप है उसमें देख लीजिए यहाँ पर बीएससी तो सभी में चल रही है। अगर आपने बीएससी कर रखी है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से तो वो तो आपकी हर जगह चलेगी भाई। इसके अलावा जो एडिशनल जो है ना यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स में अगर डिप्लोमा है या फिर आपकी डिग्री है, या फिर टेलीकम्युनिकेशन में आपके पास में डिग्री है या डिप्लोमा है, या फिर आपके पास में इंस्ट्रूमेंटेशन में डिग्री या डिप्लोमा है तो यहाँ पर चल जाएगा। आप देख सकते हो बिल्कुल यहाँ पर कंप्यूटर फिटर की भी है, ठीक है। इसमें कंप्यूटर का साइंस मांग रखी है। अगर डिप्लोमा या डिग्री आपके पास में कंप्यूटर साइंस में तो आप एलिजिबल हो। बीएससी वाले तो सभी में एलिजिबल हैं भाई, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आगे ग्रुप में आए तो ये इंजीनियरिंग ग्रुप है, इसमें भी बीएससी वाले एलिजिबल हैं। तो करीब करीब अगर देखा जाए ना तो मैं बिल्कुल नीचे आ जाता हूँ। ये जो वैकेंसी है बीएससी वालों के लिए सभी के लिए है, बाकी बीटेक वाले और डिप्लोमा वाले बच्चे उनके लिए भी हैं कुछ वैकेंसियां। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जिस भी वैकेंसी में आप एग्जिस्ट करो वो आप फॉर्म भर सकते हो। टोटल वैकेंसी आपकी तीन सौ बहत्तर वैकेंसी है। अब दिखा देता हूं मैं आपको भाई यहाँ पर आपकी एज वगैरह। तो यहाँ पर जो आपकी एज रखी गई है वो 18 साल से लेकर 25 साल आपकी एज होनी चाहिए, ये बात है। और साथ में एक बात और बोली है कि जो आपकी जो क्रूशियल डेट जो होगी ना वो आपकी फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है उसको ही माना जाएगा। मतलब ये 18 साल से लेकर 25 साल की जो आपकी एज है वो आपकी फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट होगी उस दिन को काउंट किया जाएगा। एस सी एस टी को पाँच साल की छूट मिल जाएगी, ओबीसी को तीन साल की छूट मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं आपका एग्जाम पैटर्न जो है वो आपका कैसा रहने वाला है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपके जो फॉर्म स्टार्ट होंगे वो पंद्रह मई से स्टार्ट होंगे और आपके जो लास्ट जो फॉर्म होगा वो आपका उनतीस मई को भाई फॉर्म की लास्ट डेट है। अब देख लेते हैं भाई आपको क्या करना है। यहाँ पर सिलेबस जो आपका क्या रहने वाला है, ये आपकी एग्जाम सिटी है जहां पर आपका एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। तो अब देख लेते हैं भाई यहाँ पर नीचे आ जाते हैं। तो ये देखिए भाई ये साफ साफ मेंशन है स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। दस नंबर की आपकी रीजनिंग वगैरह आएगी, दस नंबर का ही आपका मैथमेटिक्स आएगा, दस नंबर की ही आपकी नॉर्मल इंग्लिश आएगी और बीस नंबर के आपकी जनरल अवेयरनेस रहने वाली है। तो पचास नंबर का पार्ट तो आपका ये रहेगा।
उसके अलावा आपके जो बचे हुए 50 नंबर हैं वो आपके, जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रिकल का ग्रुप था तो इलेक्ट्रिकल से संबंधित सवाल आपसे पूछे जाएंगे। जिस भी ग्रुप से आप बिलोंग करते हो, जिस भी आप फॉर्म भर रहे हो जिस ग्रुप में, उससे रिलेटेड जो आपके सवाल होंगे ना वो आपके इन 50 मार्क्स में पूछे जाएंगे। तो ये रहने वाला है पूरा तरीका आपको मैंने बता दिया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.